हलो दोस्तों नमस्कार फिर से स्वागत है आपका एंजे फार्मिंग में दोस्तों आज हमारा जो 25 अक्टूवर का ट्रेनिंग था वो सफलता पूर्वक हो चुका है थियोरी प्रेटिकल जो भी है सब कंप्लीट हो चुका है अब ही मैं सभी जो अमारे ट्रेनिंग करने के लिए आये थे काफि दूर-दूर मैं उनसे आप मिलवाता हूँ और उनसे रिभ्व्यू लेता हूँ कि ilka जो ट्रेनिंग रहा वो किस तरीके से रहा क्या उनको अच्छा लगा क्या उनको बुडा लगा आप लोग के सामने वो बताइंगे एक एक करके और यह कहां से हैं पर आप कहां से हैं हम पोखारों से हैं, बोखारों जिला से, हमरी तुलाब मुर्मू नाम है मेरा, मैं तो दुबारा यहां आ चुखा है कि आप ट्रेणिंग लिये ट्रेंगे में आपको क्या लगा कि मतलब training एसा अदमी को ले करने के लिए बहुत दिन से सोच रहा था और बीना ट्रेनिंग के कोई विकार में सफलता नहीं मिलते हैं तो आपको ऐसा लगा कि यहां से ट्रेनिंग करने के बाद बेहतर हम कर सकते हैं या फिर इस ट्रेनिंग में भी आपको कुछ खामिया दिखा खामिया तो कुछ ऐसा नह बहुत अच्छा ट्रेडिंग हमको मिला और इससे हम बहुत परवर्थन कर सकते हैं। देखिए यह जो आए हुए है यह बिहार से आए हुए हैं काफी दूर से आए हुए हैं। कुछ लोगों का कहना रहता है कि हम अधर स्टेट में हैं हम कैसे जाएंगे और बहुत लोगों का कहना रहता है कि मतलब कि हम दूसरे कास्ट से विलॉंग करते हैं हम इस चीज को कैसे करें तो आप इतना दूर से आए हैं और कुछ लोगों का कहना रहता है कि वह अलग कास्ट पर चाहिए पर जो जगा अपने अंदर इस देश में देखा जाता है जाती अधारित पर कि फार्मिंग सभी लोग नहीं करते हैं क्योंकि हमारे खास करके भीहार जारखंड यूपी में जाती से जोड़ा जाता इस दंदा को लेकिन अधर कश्ट अधर अश्टेट में जाते हैं तो वहां पर फार्वट लोग करते हैं कहीं मैं ब्राह्मन का ठाकूर का बहुत सार लोगों के फार्म देख रहा हूं का अज 152,000 जानवर उनके अंदर है उनके फार्म में तो कहीं न कहीं ये सब अपने अंदर जाती करते हैं जो लोग घ्रना करते ही इस चीज से उनको तो मैं कुछ नहीं कहसा क्या हूं। जाना है और कुछ अच्छा मुकाम तक जाना है तो आप इस लाइन को कर सकते हैं अब मैं पूछना और धूसरे से पुछना कि वह कहां से आया है उनका यह क्या गेड़ी जिला से आया हुआ हूँ, मेरा नाम है बबलु राजमरांडी, और मेरा तिसरी है, परखंड तिसरी है, और ठाना लोकाई नेनफुर पड़ा, और जो कि आहाँ पर खास बात है कि हम लोग ट्रेनिंग के लिए आये हुए थे, पिक फ्रॉंग के लिए, जो कि काफी यूँटूम में दो काफी यूटूम में जान करें लिए तो पता चला कि यह भी भोट अच्छा कांब है, और इस काम को कहां की हम कैरwe जवरत हैं ऐसा ट्रेनिंग मिला कि जैसे कि हम इस ट्रेनिंग जो लिए इस से हम आगे की और बढ़ सकते हैं ट्रेनिंग की जवरत नहीं पड़ेगी और पड़ेगी तो यहां पर इतना लोग हैं जो कि हम लोग गुरूप बनाए हुए और उन से भी हम सला ले सकते हैं जैसे कि इनका कहना था कि एक बार अभी यहां से ट्रेनिंग ले लिए हैं अब दूसरा ट्रेनिंग इनको करने का जवरत नहीं है अगर कोई भी इनको प्रूब्लम होता है तो हम सब का एक ग्रूप होता है जिसमें कि आपको सपोर्ट किया जाता है जो कि हमेशा किनी को भी तो हमको यूट्यूब में देखने को मिला तो उसमें देखें कि ट्रेनिंग के बिना सब्सक्राइब को रखना तोड़ा रह जाएगा जिन्दा लेकिन उसका ग्रूप सही से नहीं हो पाएगा लाश में नमबर देखें इनका तो कोल करके बाद किये तो बताए कि 25 को डेट है आप आ सकते हैं तो पता उता लिए उसके बाद हम यहां आए ट्रेनिंग लिए यह हां तो आगे बढ़ सकते हैं इसमें हमको लगता है कि दूबारा इन से सलाह लेने की ज़र्वी नहीं पड़ेगे जैसा कि आप देख सकते हैं कि जन्दों ने ट्रिनिंग लिया सबका एक अलग अलग राय हैS जिनका सबका कहना है कि ट्रेनिंग लेने के बाद ही आप इस कारी को सफल हो पाईएगा इस लाइन में तो अगला से फिर जानते हैं यह एक भाई है हमारे जो वो कारो स्टिल के हैं वो काफी दिन से फार्मिंग कर रहे थे और कर रहे हैं और इनको छोटी-छोटी बाधाय होती थी ज इन से इनको लगा के नहीं हमको थोड़ा ट्रेनिंग ले लेना चाहिए तो मैं उनसे थोड़ा सा जानकारी लोगा मेरे नाम हुआ राजकुमार हस्दा मैं बोकारो जीले से रहने वाले हूँ मेरे परखंड गोमिया है पंचाइद बारी डाड़ी गराम चगड़ी ब्राकेट रंगा माटी से मैं हूँ और मैं दो साल से पी करम कर रहा हूँ कुछ-कुछ ऐसा टोपिक है कि आमको समझ में न हमको सफलता मिली ट्रेंजिंग करके और बहुत ऐसा जानकारी मेरे पास नहीं था जो हमको जानकारी मिली है जैसे कि आप देख सकते हैं कि जैसा कि सबका एक रिभ्यू आ रहा है आप भी अपना रिभ्यू दे सकते हैं अगर हमारे वीडियो से संतूस्ट है तो कमेंट में अगर आप हमारे सुझाओ से अगर नाखूस है तो आप कमेंट में लिख सकते हैं अपना जिस कारण से आप नाखूस हैं मैं दूसरे से एक बार जानना चाहूंगा भी आप आगया जाए और उन्सका थोड़ा सा रिभ्यू लेता हूं कि उनका इस ट्रेंग से क्या उमीद ह हो पाया कि नहीं मैं उनसे थोड़ा जानूंगा भी आप अपने नाम बता दी और एड़े मेरा नाम मामी तुरा हूं मैं लोडगा जीला से आया हूं और डिस्टिक पड़ता लोडगा गाउन रोली खाना तैरो मैं यहीं उमीद करके आया हूं कि मैं जिन्दगी में कभी ल आप फ्यारी मोड में मूर्गी पंचाइद में मूर्गी पंचाइद में यह ट्रैनिंग दिया जाता है तो हम यहीं सूचे कि मैं वहां जाके कियोंने ट्रेनिंग कर ले उसके बाद फिर से मैं प्रीग फर्मिंग करने का शुरू करेगी तो आप ट्र e-d ज कर अभी आपका और ट्रेनिंग का जब्वत ने सब्सक्राइब को तो अब हमको दोबारा ट्रेनिंग करने का कोई आप सकता नहीं है अगर कोई छोटा जो भी हमसे अगर भूल हुआ होगा तो से मैं गुरूप के दोबारा मैं पूछ लोगा ओके थैंक्यू और एक हमारे भाई और है मैं उनस पाँठी कॉडिया और पहुत दिन से मैं सर का वीडियो में देख रहा था तीन सल पहले से काफी दिन से मैं रिचार्ज कर रहा था वीडियो देख रहा था काफी दूर-दूर हमको मिर रहा था अशे ट्रेनिंग सेंटर का भी यूपी पे तो कभी बंगाल पे तो हमको नबर fly टाले थे वीड़ियो में पूछी का नामाइब ढाले तो फिर देखिये बीडियो में shouldneram टिन हॉन एक आ पर लेना चाहते हैं मतलब कर दो हम लेने चाहते हैं य८् enforcement फिर एशने भी टूरल ऊक्टिट्र छोड़ा सा ठीक है इनका थोड़ा पहली बार के सामने इस लिए थोड़ा सा गेजाइब होता है आप जो उसमें आपको क्या लगा कि आप जो सोच के रहे ते वह हो पाया कि नहीं हो पाया तो इस कारण से हमको आप सर से कॉंटे करना पड़ा तब यहां से टर्निंग लिया तो बहुत अच्छा अब ही टर्निंग लेकि ही कुछ आगे बढ़ने का अनुसर मिला है और आगे बढ़ेंगे जैसा कि आप बोलने कि आपको पाफी समय से नुकसान नुकसान हो रहा था वह आप यहां पर आकर सीख पाएं या फिर भी अभी आपको शीखना बाक्ति ने अभी आभ से करन से मतलए कि आप भी जानिक तोकर से नहीं करते थे अभर जैसे अभर ऐसे अभर सार की अनुशार का एक प्रेंचार कहूं डिये तो आगे नहीं रहें थे ठीक है दोस्तों दोस्तों बहुत सारे लोगों का लुट का इधारम रहता है कि हम जो भी कुछ बिजनस करते हैं वो सिर्फ लड़के कर सकते हैं और लड़किया नहीं कर सकती आज के दुनिया में ऐसा नहीं है हमारे पास हर एक बैच ऐसा एक होता है जो कि अभी तक काफी बैचेज हो चुक है जिसमें की काफी बार लड़कियां और महिलाएं आ करके बनातों तो अभी ट्रेनिंग लेने के लिए आए थे वह इनको ट्रेनिंग कैसा लगा है यह अपना पहले यड़ेस बता देंगे मेरा नाम भेकर आप अपशा है आप अपकर करके पीग्री फर्म में आ रहे हैं और जो शूच करके आपको ऐसा क्यों लगा कि पहले मि राण करके आम, हम मी संच एक हम सूप कुपा लेंगे, पर इसको देख रहे करेंगे, इसको बढ़ पैसा आका परिवरा परिवार जढ दॉर्चा है यह रहरा आपास के अपम सूने कि आप रहा है यह है, छे यह हमें में हाई सौने करना कि आपक कक चल रहा है ड्म्या टका म में हम मतलब कि अब आगे जो भी हमारा फार्मिंग होगा वो हम उसको अच्छे तरीके से कर पाएंगे अभी तो लगता है अच्छा से कर सकेंगे ठीक है दोस्तों अगर आप चाहते हैं हमारे से ट्रेनिंग करना तो आप दिये हुए नंबर पर आप कॉंटक्ट करके पंद्र और मेरा नाम पारदा मातो हुआ है और मैं बरकन बड़कागाव परखंढसे है और मैं यहां चर्व से पीफार्मिंग में जब से श्चुटैँंग चल रहा है तब से में सबको ट्रेणिंग दे रहा हूं है तो खीक लिजैसों करने, सत्रीत चाहिए um और जब उसको अनुभाव लगने लगता है की अब हम कर लेंगे खुद को तो फिर फोन करना वो नई करने लगते हैं छोटे-छोटे कामों को तो मेरा कहना यह है दोस्त की आप लोग जब पीक फार्मिंग करना चाहते हैं जिसको सोच है कि आप पीक फार्मिंग करेंगे और पीक फार्मिंग तो करना अच्छा चीज हई है लेकिन बिना ट्रेनिंग को ना करें और है कि बहुत सारा student लोग जब हम लोग class लेते हैं जब समझाते हैं उसमें बताते हैं कि मेरा इतना का नुकसान चल गया इतना का नुकसान चल गया ताकिर हम क्यों नुकसान में जाएं उससे पहले हम है कि training ले ले जनकारी अच्छी तरह से ले ले उसके बाद हम training करें ताक और जब अच्छा करने लगते हैं जब फोन करके बताते हैं कि ऐसा हम कर रहे हैं जब अभी मेरा फोन अच्छा तरह से चल रहा है तो हम लोग को भी सुनने में थोड़ा खुसी मिलता है कि जितना हम बताएं साथ मेरा बताया हुआ काम में आ रहा है करके हम लोग को भी अच्छा लगता है सुनने में हम यही सब को कहना चाहते हैं कि आप लोग जितना लोग ट्रेनिंग लेकर के जा रहे हैं आच्छा तरह से जा करके ठीक थार्मिंग कीजिए और जितना तरह का धिक्कत आएगा आप हम लोग फोन के सहरा भी बता सकते हैं और जाब आप लोग फोन कीजिए हम लोग फोन उठा के बात धड़क करेंगे और आपको जितना भी समस्या रहेगा फोन के द्वारा कर देंगे ठीक है दोस्तों आप लोग जितना है जा करके अपना फिक फार्मिंग कीजिए और अच्छा तरह से कीजिए ताके हम लोग कभी नाम थोड़ा अगे जाए ठीक है मैं इतने ही बोल करके दन्या झाल